तो चंद अशार पेश करती हूँ, मतला इस किया है किसी निगाह की जो बेबसी समझते है किसी निगाह की जो बेबसी समझते हैं, वही तो लोग हैं, जो जिन्दगी समझते हैं, वो चंद लोग हैं, जो शायरी समझते हैं, ये बात हम ही नहीं, आप भिसे हैं वह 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 दबाओ दिल पे कोई था नलब पे ताले थे जरा सी बात यही थी जबा पे चाले थे हमारे जिस्म को दरकार धूप थी लेकिन वो रास्ते के शजर सारे चाओ वाले थे जो खौब तूट गए उनका तूटना तै था जो खौब तूट गए उनका तूटना तै था हमी ने तोड़ दिये सब हमी ने पाले थे एक बजल की चदशार देख ले शाम तो आई शाम तो आई शाम तो आई तारा जी बहुत शुक्र है बहुत शुक्र है और आप सब जानते हैं एक सचा शेर है कि अब तो दुनिया की हर एक चीज मैसर है हमें अब तो दुनिया की हर एक चीज मैसर है हमें जब जरूरत थी सहारा नहीं आया कोई और एमान सब दिश्चेर देखे कि रंजता पहले पहल रंजता पहले पहल हम ही अकेले हैं यहां यह भी अच्छा हुआ तुम्हारा नहीं हाया कोई और शेरे भी देख लें가 कि राद भर राद भर चान ने दर्वाजे पे रखी आखे राद भर दर्द का मारा नहीं आया कोई और एक गजल ओर देख लिए इश्क वो भी सोचकर हमसे नहीं हो पाएगा यानि किस्सा मुक्तसर हमसे नहीं हो पाएगा यानि किस्सा मुक्तसर हमसे नहीं हो पाएगा जिसकी आखो ने दिए हैं जिसकी आँखों ने दिये हैं जिन्दगी को सारे रंग उसकी आँखों पर कलर हमसे नहीं हो पाएगा उमीद जस्बा सब ये कहकर चल दिये इससे आगे का सफर हमसे नहीं हो पाएगा वाँ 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 इससे आगे का सफर हमसे नहीं हो पाएगा वाँ और एक शिर्य देख लिए कि दिल दुखाना दिल दुखाना एक सितम है और ये कारे सितम वाँ दिल बहुत शुक्राइब दिल दुखाना एक सितम है और ये कारे सितम आप कर लेंगे मगर नहीं हो पाएगा ये क्या हुआ तुम्हें ये क्या हुआ तुम्हें लफजों से मात खाने लगे ये क्या हुआ तुम्हें लफ्जों से मात खाने लगे सवाल हमने किया और नजर जुकाने लगे अभी तो घर मेरा पूरी तरह जला भी नहीं जो हाँ सेख रहे थे वोट के जाने लगे अभी तो घर मेरा पूरी तरह जला भी नहीं जो हाथ सेख रहे थे वो उठके जाने लगे अभी तो उनसे शनासाई भी नहीं मेरी अभी से लोग इधर की उधर उड़ाने लगे अभी से लोग इधर की उधर उड़ाने लगे और एक मतला दो शिरोड देख लें इश्ट की रस्म निभाना थी इश्ट की रस्म निभाना थी निभाली मैंने इश्ट की रस्म निभाना थी निभाली मैंने दर्द की बस्ती बसाना थी बसाली मैंने वो जरूर आएगा प्रताब जी वो जरूर आएगा एक आस लगा ली मैंने घर की हर चीज करीने से सजा ली मैंने और अपनी सारी बेहनों को एक शेर नजर करती हूँ कि घर की बुनियाद के पत्थर भी सड़क पर होते हैं वो तो अच्छा हुआ दीवार बचाली मैंने वो तो महफिल में ही एलाने वफा कर देता बात मत पूछिये फिर कैसे समभाली मैंने और जिस शेर को सुनाने के लिए ये अशार सुनाए वो शेर हाजिर करती हूँ कि आज फिर आज फिर चाए बनाते हुए वो याद आया अनस भाई आज फिर चाए में पत्ती नहीं डाली मैंने बहुत बहुत शुक्रे जो है आपके आसपास आपके शहर का खास वो दिखाएगा आपको DN24 आपका अपना Digital News Network तो फिर कीजिए लाइक सब्सक्राइब और फॉलो